अहम्दाबाद भारत के गुजरात राज्य में स्थित सबसे बड़ा शहर है ये शहर सावरमती नदी के किनारे स्थित पूरे गुजरात राज्य का सबसे बड़ा महानगर है ये महानगर 1960-1970 तक गुजरात राज्य की राज्धानी था लेकिन बाद में गुजरात की राज्धानी को गांधी नगर में स्थाना अंत्रिप कर दिया गया फ्रेंड एहमदाबाद गुजरात राज्य का सबसे तेज विक्सित होता शहर है यहां आप बड़े-बड़े चमकदार शॉपिंग मॉल से लेकर अच्छी सडकों और फ्लाइवरों के अलावा खुबसूरत पार्क देख सकते हैं जो इस शहर की सुन्दरता में चार चांद लगा देते हैं दोस्तो रहमदाबाद एक ऐसा शहर है जहां कई सारे इतिहासिक स्मारद मौझूद है साथ ही इस शहर में ऐसे कई सारे स्थान भी है जहाँ भारती इतिहास और यहाँ की संस्कृती के साथ साथ प्रमुख हस्तियों के बारे में जान सकते हैं फ्रेंड एहंदाबाद शहर को भारत का मैंचेस्टर भी कहा जाता है मैंचेस्टर इंगलेंड में बसा हुआ दुनिया का सबसे बड़ा सूती वस्तर अउद्योग का शहर है क्योंकि एहमदाबाद में दूसरे राज्ज की तुलना में सबसे ज़्यादा सूती वस्तर का उत्पादन किया जाता है इसी लिए एहम्दाबाद को भारत का मैंचेस्टर कहा जाता है इसके अलावा एहम्दाबाद गुजरात राज्ज का एक महतुपूर्ण आर्थिक और अध्योगिक केंद्र होने के नाते ये गुजरात राज्ज का हर्दैस्थल भी कहलाता है साथ ही ये शहर भारत का सात्वा सबसे बड़ा महानगर भी है एहम्दाबाद को भारत में सबसे तेजी से आगे बढ़ने वाले शहरों में से एक माना जाता है इसके अलावा एहम्दाबाद भारत का एक प्रमूक स्वास्ति केंद्र भी है जो की एक बड़े भॉगोलिक शेत्र की जरूरतों को पूरा करता है जो इसे आसपास के शेत्रों के लिए एक प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र बनाते हैं यह शहर कई अस्पतालों क्लीनिकों और दोस्तों यह शहर अपने विविद संस्कृति उत्सव के लिए भी जाना जाता है एहम्दाबाद के लोग हर उत्सव के अफसरों को मनाते हुए बहुत भावुक होते हैं यहां के स्वादिष्ट भोजन रंगीन संस्कृति यानी हर उत्सव यहां बड़े उत्साह के साथ म करों में से एक है अगर बात करें इस शहर के शित्रफल की तो यह शहर लगभग 6585 किलोमीटर तक फैला हुआ है और वर्तमान जनगर्ना के अनुसार हम्दाबाद की जनसंख्या 84 लाग के लगभग है फ्रेंड एमदाबाद में स्थित नरेंद्र मोदी स्टेडियम एक भार रुपए की लागत से बना है इसके अलावा एहम्दाबाद शैक्षिक संस्थानों के लिए भी जाना जाता है यहां उच्छ शिक्षा हे तुकई राष्ट्रिय अनुसंधान संस्थान महाविद्याले इंजिनियरिंग कॉलेज मेडिकल कॉलेज जैसे शिक्षन संस्थान लेकिन बाद में इस शहर पर सुल्तान एहमद शाह ने हमला किया और अपने कबजे में कर लिया तब से इसका नाम एहमदाबाद रख दिया गया और अब लोग इसे एहमदाबाद के नाम से जानते हैं दोस्तों वर्षों से यह शहर सांस्कृतिक और राजनीतिक मैत्र का ए इसके अलावा इस शहर में कई सारी खुबसूरत टुरिस्ट पैलेस भी मौजूद है जैसे कांकरिया जीव, सर्दार वल्लब भाई, पटेल, राश्ट्रिय संग्रहाले, साबरमती, रिवर फ्रंट, स्थल लोथल, भद्रकिला, दादा हरेलव, आदिस्थित है, जो लोगों क काफी ज़्यादा अकरशित करते हैं, फ्रेंड आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में वीडियो अच्छी लगी हो तो, वीडियो को लाइक और सबसक्राइब जरूर करें